Hello friends, welcome to JB says Dil se. दोस्तों उम्मीद है आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और एक बार आपका फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल में। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि baby ke dental health को कैसे आप अच्छे तरीके से कर सकते हो ताकि जब वो बड़ा हो तो उसके जो पहले दांत है वो बिल्कुल मोतियों जैसे आएँ। लेकिन एक छोटी सी रिक्वेस्ट दोस्तों, यूट्यूब पर लाखों चैनल और एक बार मेरे चैनल का लिंक हो गया गुम तो आपको ढूंढना हो जाएगा बहुत ही मुश्किल, इसलिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही लगा घंटी वाला बटन भी दबा दीजिए ताकि जब भी आप यूट्यूब पर आएँ आपको नोटिफिकेशन आ जाए कि मैंने कौन सा नया वीडियो आपके फ़ायदे का डाला है। तो चलिए दोस्तों अब बढ़ते हैं आज के वीडियो की तरफ। तो दोस्तों बच्चे के मोतियों जैसे दांत जो निकलते हैं उसकी जो शुरुआत है वो हमें तभी से करनी पड़ती है जब से वो छोटा सा Baby होता है। तो उसके लिए हमें उसको पहले ही साल में कैसे हमें उसको पालना चाहिए कि उसके दांत आराम से निकल जाएं और साथ ही साथ उसके जो दांत है वो बिल्कुल ठीक आएँ और आगे चलकर उसको ब्रेसेस वगैरह लगाने की भी ज़रूरत ना हो या उसके दांतों में कीड़े ना लगे। तो क्या करें हम? तो सबसे पहली बात तो ये है दोस्तों कि बच्चे को अगर आप आगे चल कर के फीडिंग मतलब बॉटल से फीड कराना चाहते हो तो बच्चे को तीन महीने की उम्र से पहले ही आपको मतलब कि दो ढाई महीने में ही आपको बच्चे को बॉटल देना शुरू कर देना चाहिए। जब आप उसको बॉटल देते हो दोस्तों तो बेस्ट ऑफ बेस्ट जो बॉटल की जो निप्पल है, जो सबसे अच्छी निप्पल है वही आपको उसको देनी चाहिए, क्योंकि अगर आप उसको लो क्वालिटी के निप्पल दोगे तो उससे क्या है कि बच्चों के जो दांत है वो कई बार ऊंचे हो जाते हैं और बच्चे को वैसा जो है फील भी नहीं आता है। तो थोड़ी सी एक्सपेंसिव अगर आप निप्पल ख़रीदते हो, स्पेशली मैंने देखा है थोड़ी अगर आप इम्पोर्टेड निप्पल ख़रीद सको, क्योंकि इम्पोर्टेड निप्पल्स जो होती हैं वो काफ़ी चलती भी बहुत अच्छी हैं। तो इम्पोर्टेड निप्पल्स अगर आप ख़रीद सको या इंडिया की जो बेस्ट कंपनी के निप्पल्स हैं वही आप ख़रीदो, क्योंकि एक डेढ़ साल तक ही बच्चा दूध पीता है, लेकिन उसकी जो दांतों की शेप है और जो उसकी माउथ की पूरी शेप है वो इसी पे डिपेंड करती है कि आप कौन सा निप्पल उसके लिए चूज़ करते हो। तो निप्पल अच्छा आ, मतलब कि अच्छी शेप का, नॉर्मल चौड़ी शेप का आप ज़रूर चूज़ करिए। इसके अलावा दोस्तों आपने क्या करना है कि जो बच्चा है, बच्चे को आपने हमेशा आपने ट्राई करना है कि जब भी वो थोड़े से छः सिक्स मंथ्स में दांत निकालना शुरू करेगा तो उसको कई माएँ जो होती हैं ना वो टूथर्स टीथर्स जो प्लास्टिक के होते हैं वो देती रहती हैं और वो उन पे बच्चा चबाने लग जाता है। और कई माएँ तो ऐसी भी होती हैं कि निप्पल हमेशा बच्चे के मुंह में रख देती हैं, उससे भी आप देखोगे जर्म्स का ख़तरा, बैक्टीरिया का ख़तरा बढ़ता है, बच्चे को फीवर ज़्यादा आने लग जाता है क्योंकि वो प्लास्टिक की निप्पल वो कई बार फेंकता है, कई बार उठाता है। इसीलिए जब छः एक महीने के बाद बच्चा बैठने लग जाए तो आप उसको ये प्लास्टिक के टीथर्स वगैरह ना दे करके आप उसको नेचुरल चीज़ें जैसे कि कुकम्बर दे दो, चाहे कैरेट दे दो, या आप उसको कोई फल दे दो जिस पे कि वो मैंने चाटता रहे और खाता रहे। उसमें क्या है कि उससे आपके बच्चे को प्लास्टिक के कोई जर्म्स भी अंदर नहीं जाएंगे और साथ ही साथ जो प्लास्टिक है वो हार्ड होती है, उससे क्या हो जाता है बच्चे के गम्स पे बहुत इफेक्ट होता है। तो अगर आप उसको नॉर्मल नेचुरल चीज़ें दोगे तो उससे उसके गम्स मजबूत हो जाएंगे, उसकी जो पकड़ है गम्स पे वो भी जो है वो अच्छी हो जाएगी। तो आप उसको वैसा ही दीजिए हमेशा। उसके अलावा दोस्तों आपने क्या करना है कि जब बच्चा दस एक महीने का हो जाए, दस एक महीने के हो जाए या नौ महीने का भी हो जाए, तो आपने बॉटल तो उसको दूध के लिए दे रहे हो आप, लेकिन साथ ही साथ आप उसको टम्बलर या ग्लास वगैरह में भी पानी पिलाना शुरू करिए। उसको इनकरेज करिए कि वो ग्लास से पानी पिए। और स्पेशली आजकल जो ये जो ऐसे टम्बलर मिलते हैं, ऐसे से भी पीने से बच्चा पानी गिराता भी नहीं है और बच्चा आसानी से पानी पीता भी है। इसके अलावा बहुत ही एक महत्वपूर्ण इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है दोस्तों कि आपके बच्चे को चॉकलेट का टेस्ट जो है वो तभी पता चलेगा जब आप उसको चॉकलेट खिलाओगे। तो आप ये ध्यान रखिए कि पहले दो साल आप बच्चे को टॉफ़ी या चॉकलेट दो ही नहीं, क्योंकि एक बार बच्चा ढाई एक साल का हो जाता है, वो कभी बार प्ले स्कूल वगैरह जाता है तो उसे पता चल जाता है कि ये चॉकलेट है, फिर वो रोज़ उसको खाने की ज़िद करता है। लेकिन अगर आप उसको दो ढाई साल तक अगर कोई देता भी है, आपका कोई रिलेटिव है या पड़ोसी है, तो आप बोलो नहीं इसको आप चॉकलेट मत दीजिए। तो चॉकलेट और टॉफ़ी अगर आप पहले ढाई एक साल, दो ढाई साल तक आप अवॉइड कर सको या फिर जितनी देर तक आप अवॉइड कर सको ताकि आपके बच्चे को पता ही ना चले कि ये क्या चीज़ है, उतना ही आपके लिए बेटर होगा। क्योंकि मैंने देखा है ज़्यादातर लाड़ प्यार में बच्चों को चॉकलेट देते रहते हैं और जब बच्चों के पहले बच्चों के पहले दांत आते हैं उस वक्त तक बच्चों की जो दांत है वो बिल्कुल सड़ चुके होते हैं और बहुत मुश्किल होती है। कई बार तो छोटे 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 जो बच्चे हैं उनको हमने देखा है कि उन छोटे छोटे बच्चों को भी रूट कनाल तक की करने की प्रॉब्लम आ जाती है। तो प्लीज़ आप अपने बच्चे को चॉकलेट एकदम भी बताइए ही नहीं कि उसका टेस्ट कैसा है। उससे क्या हो जाएगा कि जो बच्चे के पहले दांत हैं वो इतने ब्यूटीफुल आते हैं बिना भी किसी भी गम प्रॉब्लम वगैरह, क्योंकि उसके बाद तो गिरना ही है दांत, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी उसके बाद उसको अगर आप चॉकलेट खिलाओगे भी। और साथ ही साथ आपने ये भी कोशिश करनी है कि आपका बच्चा by the age of two, two and half जो है बॉटल जो है वो छोड़ दे। बॉटल छोड़ के बच्चे को आप टम्बलर या ग्लास से दूध पिलाएं, क्योंकि जितना देर बच्चा दूध बॉटल से पिएगा उतना ही उसका जो फेस माउथ है वो थोड़ा सा ऊंचा ऊंचे ऊंचे की तरफ जाना शुरू हो जाता है। फिर बाद में बच्चों को ब्रेसेस वगैरह लगानी पड़ती है। वैसे अगर आपका बच्चा अंगूठा चूसने की आदत में है तो आप उसको अंगूठे बांध दीजिए उसका बचपन से ही, जैसे ही वो अंगूठे की तरफ जाने लगे ना तो आप अपने हाथों में बच्चों के मफ मफ्स होते हैं, क्लॉथ मफ्स पहना के रखें या अंगूठे को you know कपड़े से बांध दीजिए ताकि वो अंगूठा मुंह की तरफ ना लेके जाए। तो अगर ये सब चीज़ें आप बचपन में बेबीज़ के साथ करते हो तो आप देखोगे बच्चे के जो दांत हैं वो इतने बढ़िया आराम से निकल जाते हैं। और साथ ही साथ जब बच्चे का टीथिंग प्रोसेस होता है उस वक्त उसको दांत में दर्द होता है, सिर में दर्द होता है, उन सब के लिए आप क्या कर सकते हो उसके बारे में भी अपने चैनल पर मैंने वीडियो डाल रखे हैं। आप प्लेलिस्ट, किड्स प्लेलिस्ट में उन उपायों को देखिए और हंड्रेड एंड वन परसेंट आपको बहुत बहुत मदद मिलने वाली है उन उपाय को करके अपने बच्चे के दांत निकलने के प्रोसेस में। तो उम्मीद है दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। Take care, love you all, bye bye.